नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर और मैं हूं Nitesh. दोस्तों यहां बात करेंगे हम CTET के लिए इंपॉर्टेंट बुक्स की। मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें मैंने बुक्स का जिक्र किया था, लेकिन इंपॉर्टेंट बुक्स मैं इसलिए नहीं बता पाया क्योंकि उस टाइम तक मैंने किसी भी बुक का रिव्यू नहीं किया था। अब पिछले कुछ दिन में मैंने कुछ बुक्स का रिव्यू किया, उसके बाद मुझे लगा कि ये बुक्स आपको बता देनी चाहिए ताकि आप इन बुक्स को अच्छी तरीके से लेने के बाद पढ़ सकें और सफल हो सकें। एक चीज़ और बता देता हूं मैं, बुक्स पढ़ने का तरीका क्या है और किस तरह पढ़नी है ये भी आपको जो है यहाँ मैं वीडियो में बता दूंगा, और इसके संबंधित जो भी राइटअप है वो सारा आपको रिटर्न में मिल जाएगा ताकि आप उसको देख करके और भी अच्छे तरीके से मोटिवेट हो सकें और अपना जो टारगेट है उसको शूट कर सकें। यहाँ हम बात कर रहे हैं बुक्स की, तो बुक्स में क्या है कि आप किसी भी तरीके से पढ़ें, आपको एक टारगेट ये तय करना है कि आपको 120 प्लस नंबर लाने हैं। जब आप 120 प्लस के ऊपर जाओगे तो फिर आप देखोगे कि रिजल्ट आपका क्या रहता है। लेकिन देखो, खुद को खुद से ईमानदारी रखनी पड़ेगी। यहां पर बात करते हैं, सबसे पहले दो चीजें हैं, paper one, paper two. Paper one जो है वो आपके वन टू फिफ्थ क्लास तक के लिए होता है और जो पेपर टू है वो है आपका सिक्स से लेकर के एट क्लास तक के लिए। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने दोनों पेपर्स फिल किए हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने एक पेपर फिल किया है, ठीक है। अब बाकी रही बात इसमें सेकंड पेपर की, तो उसमें सब्जेक्ट बेस होता है, ठीक है। आपके सब्जेक्ट बेस भी यहाँ बुक में बताऊंगा कौन से सब्जेक्ट के लिए कौन सी बुक बढ़िया है। तो लेवल फर्स्ट वाली बुक के लिए लेवल फर्स्ट और लेवल के जो दोनों लेवल के लिए जो बुक उपयोगी हैं उनके लिए जो है कॉमन बुक मैं आपको यहाँ सजेस्ट कर दूंगा ताकि कम किताब खरीदनी पड़े और काम आपका अच्छे से हो जाए। तो सबसे पहले हम यहाँ देख लेते हैं जो एक किताब है यहाँ सक्सेस मास्टर की किताब है CTET. ये पेपर फर्स्ट के लिए बुक है, बहुत अच्छी किताब है। इसका जो एनालिटिकल व्यू आया है वो काफ़ी अच्छा आया है। इसका रिव्यू देखने के बाद मैं ये कह सकता हूं कि आप इसको आराम से ले सकते हैं क्योंकि इस किताब में 3000 के प्लस क्वेश्चंस दिए गए हैं और पुराने जो क्वेश्चंस पेपर हैं वो भी इसमें सॉल्व दिए गए हैं, व्याख्या सहित उत्तर दिया गया है। आप इस किताब को ले सकते हैं। बुक्स के लिए आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से भी परचेज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप या फिर जहां से भी आपको जचे आप वहां से कर ले, बस रिव्यू आप देख लें कि आपके काम की किताब है तो आपको ले लेनी चाहिए। मेरा यहाँ कहने का पर्पस इतना ही है। दूसरी बात है, जो ये भी बुक है जो CTET के लेवल वन के लिए है, ठीक है ना, ये अरिहंत प्रकाशन की किताब है, आप इसको ले सकते हैं। इसमें भी 3000 के आसपास क्वेश्चन दिए हैं, व्याख्या सहित उत्तर हैं, तो आपको ये पता लग जाएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर यही क्यों है। जब तक ये पता नहीं लगेगा ना आपको कि आंसर यही क्यों है, तब तक दिक्कत आती है। कब दिक्कत आती है? जब मान लीजिए कोई क्वेश्चन का एक ही उत्तर हो, ठीक है ना, और दूसरा ऑप्शन जो है वो भी उसके बिल्कुल मिलता जुलता आता है, तब हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई उत्तर तो ये भी हो सकता है, ठीक। लेकिन जब व्याख्या सहित उत्तर देखते हैं तो पता लग जाता है कि ये उत्तर क्यों नहीं था। तो ये चीज पता लगनी जरूरी है, इसी से आपका कंफ्यूजन दूर होगा एग्जामिनेशन हॉल में, वरना कंफ्यूज होने के बाद दिक्कत हो जाती है।
तो लेवल वन के लिए दूसरी बुक है जो अरिहंत प्रकाशन की है, ठीक है ना, और इसमें तीन हजार से प्लस क्वेश्चन से आंसर दिए गए हैं। पुराने पेपर्स हैं वो भी इसमें दिए गए हैं, उनके आंसर इसमें दिए गए हैं। आपको ये बुक जो है न केवल CTET बल्कि उत्तर प्रदेश का जो टेट है, राजस्थान का टेट है, हरियाणा का है, मध्य प्रदेश का है, बिहार का है, किसी भी स्टेट का टेट है, उस सब के लिए अच्छी किताब है, क्योंकि जो टॉपिक्स हैं वो कॉमन होते हैं, केवल पैटर्न अलग अलग होता है। लेवल वन के लिए मैंने आपको बताया भी था कि आपका जो स्टेटस है वो आपको एट्थ क्लास तक का पढ़ना है, लेवल टू के लिए आपको टेंथ क्लास तक का स्टेटस पढ़ना पड़ेगा, ये आपको ध्यान रखना है। फिर अपन बात कर लेते हैं, एक और बुक है, <clears throat> इसमें एक टॉपिक है, आपने देखा होगा पेडोगोजी है ना, ध्यान है, पेडोगोजी यानी कि बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र, ये दोनों ही लेवल में आता है, इसीलिए दोनों लेवल के लिए ये कॉमन बुक आपको काम आ सकती है। बुक जो है दिशा प्रकाशन की है, अच्छी किताब है, बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र पेपर वन और टू दोनों के लिए है। पेडोगोजी की बुक आप पढ़ सकते हैं। मैंने पेडोगोजी के लगातार वीडियो में आपको बना रहा हूँ, चार वीडियो डाल दिए हैं मैंने, इसके पचास वीडियो के आसपास डालूंगा। बाद में बीच में जब मुझे टाइम मिलेगा तो मैं आपको इसकी बुक भी अवेलेबल करवा दूंगा, वो भी आप ले सकते हैं। PDF फॉर्म में इसके क्वेश्चंस भी आप ले सकेंगे। यहाँ बात कर रहे हैं बाल विकास शिक्षण शास्त्र वाली जो बुक है दिशा प्रकाशन की, इसके बारे में। तो देखो ये बुक अच्छी है, इसमें पेपर फर्स्ट और टू के जो पुराने पेपर्स थे उनके क्वेश्चन आंसर भी डाले हुए हैं, ठीक है, दोनों के लिए अच्छी किताब है। CTET के लिए ही नहीं, ये किसी और भी स्टेट का जो टेट है उसमें भी आपको काम की जो है साबित हो सकती है। तो इसका जो लेटेस्ट एडिशन आ गया है थर्ड एडिशन, वो आपके काम का होगा क्योंकि नया एडिशन है। तो किताब कोई सी भी लें आप, बुक कोई सी भी लें, बस ये देख लें कि उसका एडिशन लेटेस्ट होना चाहिए, सन जरूर उसमें देख लेना लेने से पहले, ये एक समझदारी रखने वाली बात हो जाती है, ठीक है। अगली बुक है संस्कृत के स्टूडेंट्स पेपर टू के लिए। संस्कृत के काफी सारे स्टूडेंट्स हैं, मैं भी बेसिकली संस्कृत से ही था तो मुझे भी ये सब्जेक्ट पसंद है। तो संस्कृत के लिए आप जो है ले सकते हैं किताब CTET and TET Sanskrit, यानी कि ये किताब न केवल CTET के लिए अच्छी है, बाकी सभी जो टेट है उनके लिए भी अच्छी है। CTET के लिए एक बात और बताऊं, मैंने यहाँ वीडियोस बना रखे हैं सभी टॉपिक्स पे, कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ा है संस्कृत का, तो, तो वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा और वो प्लेलिस्ट जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसमें लिखा होगा संस्कृत के लिए वीडियो यहाँ देखें, तो आप उनको भी रिवाइज कर सकते हैं। वीडियोस का फायदा क्या है, आप कभी भी देख सुन सकते हैं, तो ये फायदा होता है, आपको लाइट की जरूरत नहीं है, कहीं बैठने की जरूरत नहीं है, ये फायदे आपको मिलते हैं। तो ये जो किताब है ये आप ले सकते हैं, ये अग्रवाल एग्जाम कार्ट की है और यहाँ पेपर वन और दो दोनों के लिए ही ये जो है काम की साबित हो सकती है। पुराने इसमें क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं जो CTET में आ चुके हैं, किसी और टेट में आ चुके हैं, ठीक है। सिलेबस इसमें सारा करीब करीब कवर कर दिया, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं, तो वो भी आपको काफी हेल्पफुल रहेंगे, तो वो वीडियोस एक बार आप जरूर देख लेना ताकि आपको काफी फायदा हो जाए। किताब पढ़ने के बाद और वीडियो देखने के बाद तो कोई भी टॉपिक नहीं रहेगा।
ठीक है। साथ साथ इसमें 2000 प्रश्न अलग से हैं, उनका संकलन भी किया गया है, है ना, तो वो क्वेश्चन आपके काफी काम के आएंगे। अगली बुक है वो ईवीएस की है। ईवीएस जो है पर्यावरण अध्ययन, ये भी CTET और टेट यानी किसी भी स्टेट के लिए काम की हो सकती है, ठीक है। और ये लेवल वन के लिए ज़्यादा यूजफुल किताब है, तो ये आप ले सकते हैं। ये भी अग्रवाल एग्जाम कार्ड की है, CTET एंड टेट पर्यावरणीय अध्ययन किताब का नाम है। इसमें 2018 के सॉल्व पेपर हैं, यानी कि जितने भी हुए थे वो सब, और इसमें 900 से अधिक ऐसे क्वेश्चंस हैं जो नए हैं, वो आपको काफी काम के हो सकते हैं। फिर भी न्यूज़पेपर जरूर ध्यान रखना ईवीएस के लिए, जो भी नए चेंजेस होते हैं वो आते रहते हैं, ठीक है ना। ये आपके अच्छी बुक होगी। फिर बात करते हैं साइंस के लिए, तो ये साइंस भी लेवल टू के लिए ही ज़्यादा यूजफुल है, क्योंकि साइंस सब्जेक्ट है और उसी में मिलेगा आपको लेवल टू में या पेपर टू में। तो ये भी अग्रवाल एग्जाम कार्ड की किताब है, CTET एंड टेट विज्ञान। ये हिंदी मीडियम के लिए किताबें बता रहा हूँ, इंग्लिश मीडियम के लिए भी आप इनको ले सकते हैं, क्योंकि इनका जो जस्ट वर्जन है वो आपको इंग्लिश मीडियम में भी मिल जाएगा। ये मतलब आपके क्वेश्चन बैंक के लिए अच्छा स्रोत साबित हो सकती है किताब। इसमें भी 2018 का पेपर है, 1600 नए क्वेश्चंस दिए गए हैं CTET के हिसाब से, टेट के हिसाब से। देखो और कंपटीशन में क्वेश्चन अलग होते हैं और CTET टेट में फ्रेमिंग अलग होती है, तो इसमें जो फ्रेमिंग है वो CTET टेट के लिए है, ये आपको ध्यान रख लेना है, ठीक है ना। तो सभी बिंदु जितने भी टॉपिक्स हैं इसमें सब कवर कर दिए गए हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। फिर बात करते हैं हिंदी के लिए। अब हिंदी सब्जेक्ट के रूप में भी है, हिंदी लैंग्वेज के रूप में भी है, तो ये तीनों तरीके से अगर आपको हिंदी पढ़नी है तो आपके लिए विली की सबसे अच्छी बुक है, ठीक है ना। विली का एडिशन आया है 2019 का latest, Hindi exam goal post, ठीक है ना, हिंदी एग्जाम गोल पोस्ट विली का नया एडिशन है 2019 का, ये आपके लिए काफी काम की है। फिर भी आप चाहें तो क्लास 6 से लेकर के 12 तक की या 6 से लेकर के कम से कम 10 तक की जो ग्रामर की किताब है वो आप ले सकते हैं। मार्केट में इसके एक अलग से कलेक्शन भी आता है, वो भी आपके काम का साबित होगा। ये किताब आपके लिए अच्छी है, इसमें पुराने पेपर्स भी दिए हैं, सॉल्व पेपर दिए हैं और व्याख्या सहित उनके आंसर दिए हैं, तो आपको काफी ईजी हो जाएगा पढ़ने में, ठीक है ना। <clears throat> अब बात कर लेते हैं अपन सामाजिक अध्ययन यानी सोशल स्टडी की। सबसे ज्यादा जो स्टूडेंट्स होते हैं वो सोशल स्टडी के ही होते हैं, ठीक है ना। और इसमें क्वेश्चंस भी काफी सारे आते हैं, 60 क्वेश्चंस के आसपास आते हैं, ठीक है। तो ये आपको मेरिट में भी काफी फायदा देने वाली किताब है। तो ये अगर आप लेना चाहें तो ये भी अग्रवाल एग्जाम कार्ड की किताब है, CTET एट टेट सामाजिक अध्ययन। तो स्टेट कोई सा भी हो, टेट अगर एग्जाम है तो उसके लिए ये अग्रवाल एग्जाम कार्ड की किताब आपके लिए काफ़ी अच्छी है। इसमें डेढ़ हज़ार क्वेश्चंस दिए गए हैं नए, और पुराने जो एग्जाम्स हुए हैं उनके क्वेश्चन के आंसर भी व्याख्या सहित इसमें दिए हुए हैं, तो आपको ये काफ़ी अच्छी किताब साबित हो सकती है। गिरीश कुमार शर्मा का इसमें जो है वो राइटर हैं इसके, और आपको किताब अच्छी है लगेगी, आप इसको पढ़ें। अब ये जो किताबों की बात मैंने की है ये आपके केवल विवेक पे आधारित है कि आप कौन सी किताब लेना चाहते हैं। आप मार्केट जाएं, अच्छे सर्च करें, सिलेबस देख लें कौन सा कवर हो रहा है कौन सा कवर नहीं हो रहा है वो देख लें। कोई एक आध बिंदु रह जाता है तो वो आप ऑनलाइन भी सर्च कर सकते हैं, नेट से भी ले सकते हैं। लेकिन बात आती है कुल मिलाकर के तैयारी की, तो तैयारी में आपको दम रखना है, वरना तो सारा मामला गड़बड़ हो जाएगा। जब टीचर ही आपको बनना है तो आप ये मान के चलिए कि टेट तो पहली सीढ़ी है, इसको पार तो आपको करना ही पड़ेगा, वरना आपने बीएड कर लिया है या बीएसटीसी कर लिया है तो भी कोई बेनिफिट मिलने वाला नहीं है। ये वीडियो आपको दोस्तों कैसा लगा कमेंट में बताएं।
बुक्स के संबंध में कोई क्वेरी है तो मेरे ख्याल से क्लियर हो गई होगी, नहीं हुई है तो आप और सवाल पूछ सकते हैं। ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसको लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें ताकि उन्हें भी पता लग जाए कौन-कौन सी बुक्स उनके लिए अच्छी साबित होने वाली है। आज के लिए बस इतना ही, ऐसे ही किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार।